नमस्कार, राजशवा टीवी के खास कारकेम संसदी वाद वाद में आपका स्वागत है, मैं हूँ अर्विन कुमार सिंग। संसद के सीथ कालिन सत्र के दोरान राजशवा ने एक बेहद अहम विध्यक पारिट किया, लोगपाल विध्यक 2011। इसे लेकर काफी दिनों से प्रयाश चल ला था, चार दसकों का सपना था ये, और इस विध्यक को पारिट होने के साथ ही साथ एक बहुत अहम कानून वारत के विध्याई इतिहास में लिखा गया है, इसे लेकर संसद से लेकर सलक तक तमाम बहसे हुई, लेकिन राजशवा मे कानून में ये होता है कि जब तक कोई व्यक्ति दोसी से दिन हो जाए, तब तक उसको निर्दोस बाना जाए, लेकिन ये बिल इस तरह का है, जिसमें हर व्यक्ति को दोसी मान कर चला जाएगा, और प्रधान मंत्री से लेकर, एमपी तक, और कैवनिट सेक्टि से लेके निचले इस तरह के अधिकारी तक, किसी के खिलाब भी, कोई भी व्यक्ति अप्रिकेशन दे सकता है, और हम लोगों को, और इन मंत्रियों को खासथ तोसे, एक एस पी इस तरह के अधिकारी के खिलाप, एक जिप्टिश तरह के ल जान देने जाना पड़ेगी यह बहुत ही हास्यास्पद इस्पती होगी और इस्थिती यह होगी कि कोई भी अधिकारी कागजों पर नहरे लेने पर दसकत करने से जड़ेगा मंत्री दसकत करने से जड़ेगा आज ही के अख़वारों में हैं कि अगली सरकार के भरोसे सेन आदम की करन लड़ाकू बिमान तोप पंडुबी खड़ी समय कई सौधे ठंडे बस्ते में कोई अधिकारी दसकत नहीं करना चाहता है हर फाइल प्रधानमंती के पास भीजना चाहता है कि केवल प्रधानमंती से दसकत करे जिम्मेदारी हो तो प्रधानमंती की हो अधिकारी जिव्टी से बचना चाहते में तो आप देश को अनेड़े की इस्तिती में ले जाना चाहते हैं हम राजनेतिक व्यक्त हैं विरोधी हमारे होते हैं जो आपके खिलाब चुनाव लगा आपका विरोधी है राजनेतिक विरोधी होंगे और विरोधी होंगे वो कोई भी किसी भी व्यक्त को जो ये कहे कि हम बिल्कुल 100% दूर के धुले हैं उसको भी कल लोगपाल आने के बाद उस MP को MP लेड़ वाले मामले में जेल भेजा जा सकता है कोई रोप नहीं चकता कोई अधिकारी फाइल नहीं चलाएगा और तो छोड़िये क्लास 3 और क्लास 4 के इंप्लॉई भी डरेंगे कोई भी यह कह सकता है कि साब ये क्लास 3 का इंप्लॉई या क्लास 4 का इंप्लॉई फाइल ले जाने के लिए हमसे पैसा मंग रहा है कोई निर्णा नहीं हो सकता है और सबसे खतरना किस्तिती है कि प्रधानमंत्री को जो जाच करने बाला होगा डिप्टी एस्पी एस्पी इस तरह कारिकारी उसके समक्ष अपने पात पहनी पड़ी जाच एक बार सुरू हो जाए चाहे आप निर्दोस सावित हो जाएं चाहे निर्दोस सावित हो जाएं लेकिन जनता की निगाह में वो आदमी बेईमान हो जाता है जिसके दरबादे सी बी आई चली जाए चाहे वो बिल्कुल निर्दोस सावित हो लेकिन ये मान लिया जाता है कि वो तो बेईमान है प्रचार सुरू हो जाता है तो ये इस्तिती रिटाइज चेफ जसिस ये होंगे अभी जजज का मामला आया कि नहीं आया मामला वहां हमने ये लोगपाल होंगे ये लोगपाल होंगे जो जनता की सेवा राध दिन करते जो आदी रात में भी दरबाजा खटकताता है कोई कस्ट में होता आदमी तो ये पलिटीकल लोग बैठे हुए लोग उटकी मदद करते हैं बे सब बेइमान हैं और बेइमानदार हैं जो किसी से कभी मिलेंगे नहीं अगर मिलने के लिए टाइम ले तो कहेंगे अब पूजा कर रहे हैं और आफिस चले गए उसके बार रिटायर हो जाएंगे रिटायर होने के बाद लोगपाल बन जाएंगे रो आपकी जांच करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट मसलों पर जब निरड़य नहीं हो सकेगा अनर्णय की इस्तिती में देश होगा तो वो देश के हित्मे नहीं होगा कई बार प्रदानमंत्री को तात कालिक देश के हित्मे देश की सुरक्षा के हित्मे ततकाल निरड़य लेना पर सकता है इस पर भी क्वेश्चन उठाएगा इस पर भी जाचे होगी तो यह देश के हित्मे नहीं है इसलिए मैं कहता हूं कि इस पर पुनर्विचार करें यह जो आप काम करने जा रहे हैं इस पाप में समाजबादी पार्टी भागी नहीं हो भागीदार नहीं बनेगी इसलिए हमारी पार्टी इसका गिरोध करती है और सदन से बहिसकार करती है टार्वार कंटे है जार्वाद्ट जार्वाद आप नाज टो प्टू मुझ थाओज कर्था जार्वाद्यू suggestible the select committee so the bill has passed by the loksaba provides broadly for the following number one it seeks to establish the institution of the lokal at the center and the loka ayukta at the level of the state and thus seek to provide a uniform vigilance and anti-corruption road map for the nation both at the center and at the states two the lokal will consist of a वे में सूफ्ट च्छ ताफ इट परेंशनाश ज विजिशनाटिम भ्जिजा डिशनाश वीजे पंपतमा फिशे के टिस्ट ग्षाद लोग्पाल जाल जाल इसेट्ट ग्णु प्रेंशनाश अंह। स्थी करे लेओं कर अचाब गआई जिज तिज ऑंधिर शेटिव अगुसित्से तुटिद ऑन्स टुटिज अवड दौटिजि अंछिपु कर्इज अमिन धान अविडरा यह जुरी जोर भीरिटिरैग, सहीं जेस्ट्सिट और टुिछ पूंधिर टेय। बोट विhlड करने च्पले समय कुछ्ट सर्थ सुटकीे पूब ए्टोड करके एंग चुछे कहसे घर प्रॉफ प dif रोसे Doch जेरों कर जार मकाम ट्कल आवो कीवार लेक्षानेश से अधिजिट अवड़ औरपीगी प्रवेजिए करहा हैं भार्थ प्रड़ कर्यों सेमेश खुम्सेटर फैन ऐफ अग खवाओ प्रफटाइब प्री अप्या विजित प्रफट खिते अवार फैनिस निद यह जब दे अशपनेंटे कि गार्ट य एक्तेट में से वी लियूए चलुए के लिए खेड़ दोच अनिव लियूए के लियू चाहिए लियू प्रेजिए लियूथ, लिएक वान वान फिरणानप्ट पंजियू अम्यार्ष इन्यूए अे लिए। और लिदी गू Townshire लिए। लिए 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 कि लियूए and changes in the bill as recommended by the select committee first the select committee has recommended to do away with part three of the bill which contains provisions relating to state low coyotes and the argument was that the state like low coyotes if we part of parliamentary legislation that impacts on the federal structure so we have accepted that in its place the select committee has recommended that this part of the bill may be replaced with a new section 63 which contains a mandate for setting up of the institution of the low kayu through enactment of a law by the state legislature within a period of 365 days from the date of commencement of the act government has decided to accept this recommendation two the select committee has recommended that the fifth member of selection committee for selection of lokpal under the category of eminent jurist may be nominated by the president on the basis of recommendation of the first four members of the select committee namely prime minister speaker lok sabha leader of opposition lok sabha chief justice of india government has decided to accept this recommendation three the select committee has recommended that in clause 14 1g of the city of the bill the category institutions financed by government be retained under the jurisdiction of lokpal but the institutions aided by government may be excluded government has decided to accept this recommendation four in clause 14 1h of the bill the select committee has recommended exclusion of bodies and institutions receiving of donations from the public from the purview of the lokpal the government accept this recommendation of the selection committee select committee five the select committee has recommended that the power to grant sanction for prosecution of public servants should be shifted to the lokpal in place of the government the select committee has recommended that the pal may be required to seek comments of the competent authority and the public servant before taking decision government has decided to accept this recommendation of the select committee with a slight modification that we want to give to that particular government servant a hearing before that decision is taken by the lokpal number five after taking a decision on filing a charge sheet in a case upon consideration of the investigation report the lokpal may authorize its own prosecution wing or the concerned investigating agency to initiate prosecution in the special court government has decided to accept this recommendation of the select committee six the select committee has recommended a number of amendments in the bill with a view to strengthening the cbi one the set the setting up of a directorate of prosecution headed by a director of prosecution under the overall control of the director cbi two the appointment of the cbi two the appointment of the director of prosecution on the recommendation of the cbc three maintenance of a panel of advocates by cbi other than government advocates with the consent of the lokpal for handling lokpal referred cases four transfer of officers of cbi investigating cases referred by lokpal with the approval of lokpal and five provision of adequate funds to cbi for investigating cases referred by local government had originally decided to accept all these recommendations so there is no element of any governmental interference when you deal with matters of corruption with these words sir i commend this bill to the distinguished members of this house thank you honorable । । । । । । । दिया है कि जो बहस 46 वर्षों से इस देश में चल रही थी उसको आज समाप्त करके हम पहल करें और लोकपाल कानून को पारित करें इस कानून आने के बाद निरने की प्रक्रिया सुद्रेगी लोग डरेंगे गलत कारणों से निरने करते बाद और इसलिए 39 दिसंबर 2011 और हो रहे हैं आने वाले कल में भी शायद इसमें चार और सुधार करने की आवश्यक्ता पड़े और अनुबव के आधार पर इस देश की राजनेतिक प्रक्रिया उसको करें इसमें किता कि हर राज्य के अंदर लोकायुक्त की स्तापना होगी इस विशे को लेकर केवल राजनेतिक नहीं एक संविधानिक बहस थी भाष्टा चार के खिलाफ अगर लड़ाई लड़नी है लोकायुक्त या लोकपाल के माद्यम से तो देश के संगिये धांचे के साथ साथ वो लड़ी जा सकती है और 39 दिसंबर 2011 की बहस में ये बड़ा प्रमुख कारण था सरकार की तरफ से एक आ गया कि संविधान की धारा 253 के तहट क्योंकि अंतर राष्ट्रिये एक समझाता है International Covenant Against Corruption Convention Against Corruption उसको इफेक्ट देने के लिए इस कानून को लाया जाए और इसलिए केंद्रिये सरकार के पास ये अधिकार होगा अन्य राजनेतिक दनों का ये मानना था कि ये कानून राज्य की सेवाओं के साथ सम्मंद रखता है इसलिए आज जो सुझाव लाया सेलेक्ट कमिटी के सुझाव के बाद कि इसकी एक प्रावधान इस कानून में कर दिया कि एक वर्ष के अंदर हर राज्य के अंदर लोकायुक्त बनाना अनिवारे होगा एक मॉडल लो इसी कानून के आधार पर केंदर हर राज्य को भेजे उस कानून को या कुछ संशोदनों के साथ हर राज्य की विदान सबा के लिए ये अनिवारे होगा कि उस लोकायुक्त को भी पारिद करें लोकायुक्त होगा लेकिन सम्विधान के धारे में होगा और जो सम्विधान एक संस्ता है हर राज्य की यह राज्य की विदान सबा यह उसके उपर जिम्मेवारी दी गई है कि उसके लिए यह अनिवारे होगा कि उस कानून को वो बनाए लोकपाल की न्युक्ति करने में सरकार का पनला अगर भारी रहता है तो केंदर की सरकार और राज्यों में राज्य की सरकार अपनी मन्द से लोकपाल की न्युक्ति कर ले और फिर उसका राजनेतिक दुरूपियोग होगा सरकार की तरफ से तीन ऐसे लोग थे पांच में से पहले ड्राफ्ट में जो सरकार का पक्ष ले सकते थे एक उसमें Chief Justice of India थे एक Leader of Opposition थे दोनों सरकार के दाइरे से बाहर थे लोगसभा के अध्यक्ष रहेंगे प्रधानमंत्री जी रहेंगे पांचवे सदस से एक जूरिस्ट of Eminence जिसको सरकार निपत करती है उसको हम लोगोंने बदल दिया और बदल के ये पहले चारों सदस से जिसमें Chief Justice of India भी होंगे Leader of Opposition भी होंगे लोगसभा के अध्यक्ष भी होंगे प्रधानमंत्री जी भी होंगे ये चारों मिलकर पांचवे सदस का चैन करेंगे जो एक जूरिस्ट of Eminence रहेंगे लोगपाल जिसके खिलाब शिकायत होगी उसको हटाने का अधिकार किसके पास होगा जो सरकार विदेक लाई थी उसमें हटाने का अधिकार और उस कारवाई को आरंब करने का अधिकार केंदर सरकार के पास था उस प्रावधान को भी बदल के सांसदों जैसे impeachment प्रोसेस होता है ये अधिकार उसकी तरफ शिफ्ट किया गया इस reference के दौरान क्या वो अपने पद पे बने रह सकते हैं calor का पुराने पानून में जो लाए गया था सश्पेंड करने का अधिकार केंदर सरकार को था वो अधिकार भी सुप्रीम कोट को shift कर दिया गया ताकि लोकपाल की हटाने का या सस्पेंड करने का प्रावदान भी जो है उसको निश्पक्षता एक प्रकार से जीचा सके हैं समानने तौर पे जिसके खिलाफ कारवाई हो रही है उससे पूछना यह अपने आप में न्याज संगत है लेकिन इसमें एक अप्वाद करने की जरूरत है ब्रश्टाचार के संबंध में अगर आरोप यह है कि फला आदमी रिश्वत मांग राया और इस जगह पर रिश्वत लेगा प्लीज अलाव सर्च और सीजर इवन विदाउट अप्रायर नोटिस में अगा जारिधिके लिए रिफ्यारिपटरी विए इसल्वत में इसमें अप्रिशा सोटाइश। सर्व लाज सगेशने इस यह पर ररूविए यह प्रवदिगर इस प्लावाद सी जर्वराद से में इसमें ऑष्य। एक ताकतवर लोकपाल की मांग काफी पुरानी है, संसद में भी इस मसले को लेकर तमाम भासे हुई, साथी साथ सिविल ससाइटी ने भी इस मसले को उठाया, इसके बाद इस्थाई समिती और परवर समिती सबने इसकी गहन चानमीन की, फिलालम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और इसके बाद आपको दिखाएंगे वाद वादुवाद। जो मिलता है, अगर उसके उपर कोई आरोप है, तो उस आरोप की जाज लोकायत के तहट होनी चाहिए, वरना देश के अंदर, Eliminating Corruption at High Places is not possible. ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, आप देख रहे हैं हमारा खास कारकम संसरी वाद वादुवाद, मैं हूँ अर्विन कुमार सिंग, लोकपाल से जुड़े मसलों पर संसरी ने खुल कर तमाम सवाल खड़े किये, भष्टाचार से लड़ने वाली मसींदी की कमजोरी की बादे कहीं, साथी साथ ससक्त लोकपाल के पक्ष में कई हम सवाल भी उठाए, हाई आपको दिखाते हैं वाद वाद में क्या सवाल उठाएगे साथीश चंदर मिस्टरा मानवर, शेडूल कास्ट, शेडूल ट्राइब्स, बैक्वर्ड क्लास, माइनॉरिटीज, इनका रिप्रेजेंटेशन सिलेक्ट कमिटी में आपने रखा है आपने जो सर्च कमिटी उसमें भी रखा है, आपने लोकपाल की कमिटी में भी रखा है इसके लिए मैं आपको बढ़ाई देता हूँ, 25% की जो जनता है बलॉंग करती है शेडूल कास को उनका कुछ रिप्रेजेंटेटिव बात सुनने के लिए और उनकी बात समझने के लिए इन संस्थाओं पर भी इन जगहों पर भी उपलवद हों बैठे हों मानवर, section 63 के होने की वज़े से आपने लोक आयों को वाला प्रोविजन तो हटा दिया प्रदान मंदीव ने हमें अर्थशास्त सिखाया था नो ने अर्थशास पे दो बाते कहीं तो एक तरव से होता है दूसरे तरह से होता है डिमांड आज लोकपाल की बात हम कह रहे हैं कि देश के अंदर ब्रश्टाचार पर रोक लगाएंगे तो ब्रश्टाचार के डिमांड के ऊपर रोक लगाएंगे उसके लिए पूरे प्रावदार आपने बनाया आप सपले के बारे में का है करती लिताई और लोका एक्तास हमने कहा था कि एक मौडल बिल बेजिए जो आज स्विकार हुआ दोनों तरफ से आप राज सरकारे राज एसेंबली क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे वो उन पर निर्बर है लेकिन हमारी आगरे उन सबसे यह ही है कि इस मौडल बिल के आधार समयधान के संगी धाचे के आधार पर वो अपने अपने राजों के अंदर लोका युक्त एक साल के अंदर करें जहां तक एपॉइंट्समेंट का सवाल है उसको ब्रॉडन करने की बात हुई लोका इसका एपॉइंट्मेंट के बारे में सी बीए डिरेक्टर के और बहुत सारे बाते हैं कि जहांत तक लोकायत के अंदर जो केसे सें उस के अधिहीन में लोकायत के अधिहीन में ही काम करेगी हम चाहेंगे की वह पूरी तरीके से प्राबदा नहीं आया लेकिन कुछ हद तक तो उसके और आप बड़े हैं हमने जो एक संशोजन जो मूउ कोई संसत करेगी यह कानून करेगा लेकिन जब वो सरकारी काम के लिए अपनी टेंडर देते हैं उनको जो contract जो मिलता है अगर उसके उपर कोई आरोप है तो उस आरोप की जाज लोकायत के तहद होनी चाहिए वरना देश के अंदर eliminating corruption at high places is not possible अब PPP का सवाल public private partnership कहते हुआ public private partnership मेरा यह मानना है कि it is private use of public funds उसको तो आप अगर इससे बाहर रख रहे हो तो यह बताइए आप किस तरीके से देश को अपना अस्वाशन पूरा कर रहे हो कि ब्रश्टाचार को दूर करने के लिए हमें effective लोगपाल लाएंगे effective कानून लाएंगे यह ब्रश्टाचार के खिलाब कानून जरूर है लेकिन यह effective कानून नहीं और Warren funded NGOs पर फुर्ट पुनर विचार कर ये शिरी सुकेंदो शेकर रॉइब I would like to endorse this bill in view of the fact that there is no such provision in this bill excepting that the state legislatures would enact appropriate legislation for establishment of local at the state level. Some of the honorable members were suggesting that there should be a model for that. We are opposed to that, sir. Because, because already in different states there exist loka youth acts. In some of the states there are existing acts for loka youth and in some of the states there is no such existence of any loka youth institution like my state. Therefore, I support the bill. Now, sir, I want to put a serious question on clause 3, sub clause 2 of the bill. That there is a provision that loka pal shall consist of a chairperson who is or has been a chief justice of India or is or has been a judge of the Supreme Court. Why all the time such authorities are headed by judges only? I have gone through a reported incident of sexual harassment by a former judge of Supreme Court with a law intern. And it is a shame on the part of that person that he is still holding the post of chairman of West Bengal Human Rights Commission. Because people will lose faith in institutions. Therefore, I would suggest the government, particularly the honorable law minister, to think and rethink over the issues. Then, sir, sub clause 3 to clause 4 of this bill. Clause 4 says the chairperson or a member shall not be a member of parliament or a member of the legislature of any state. Why? Why? Already, sub clause 2 of clause 3 has said that who will be the chairman and who will be the member? Then what is the need of saying that a elected representative of parliament or legislature shall not be a chairperson either or the member of the loka, loka pal? This is a stigma as if all the members, elected representatives of the people, they are corrupt. All the elected representatives are indulged in offenses of moral turpitude. This is not a fact. In fact, I would like to point out another clause, that is clause 45. Clause 45 of this bill, it says about the undisclosed assets. Undisclosed assets. And it says that such assets shall, unless otherwise proved, be presumed to belong to the public servant, and shall be presumed to be assets acquired by corrupt means. I think, sir, this word presumed should be replaced with the word cheated because law does not prescribe any presumption. The government has also called the government. The government has argued against laws. The government has done the right to prove the laws as far as the law. मजबूत लोकपाल की वकालत की उहीं साथी साथ मौजूदातन की तमाम खामियों को भी उजागर किया। साथी साथ उन्हों ने कुछ बहुत महत्मूर सुझाओ दिये जिसे सरकार ने स्विकार भी किया। इस एपिसोड में फिलाल यहीं तक आगे के एपिसोड में आपको दिखाएंगे कि सांसदों ने और क्या कुछ कहा और साथी साथ सरकार ने क्या जवाब दिया। As per Class 14.1, the Prime Minister falls under the jurisdiction of Lokpal. My party is of a strong view that the Lokpal Bill should exclude the Prime Minister, since the Prime Minister is already covered under the Prevention of Corruption Act and any misconduct by the Prime Minister can be investigated otherwise. The functioning of Lokpal, inclusive of the Prime Minister, will pave the way for a parallel government which would undermine the authority of the Office of the Prime Minister. Similarly, the Chief Minister of any State should also be kept out of the preview of the State Lokahekta. I want to reiterate here today, if and when a Lokahekta Act is enacted in Tamil Nadu Assembly, we will see to it that the Chief Minister of the State is not included in the Lokahekta Act.